तो ये गाज़ विडियो वीडियो अना रस प्लेई सूपर पिछले चैप्टर बहुत ही अमेजिंग था मेरे वीडियो के व्यूज भी बता रहे हैं कि ये चैप्टर कितना अमेजिंग था ठीक लिटरली सत्तर अजार व्यूज भी क्रॉस कर चुके वो भी सिर्फ मांगा रि चैटर को देखने के बाद लोगों के मन में ये बात पूरी तरसे बैठ चुकिए कि यही यही वो बंदा है जो कि शैंक्स का बाप हो सकता है क्योंकि ऑविसली पहले के टाइम में ये गौड़ वैली का रूलर था और गौड़ वैली पे ही शैंक्स रोजर को मिला था तो आ तब फिगार लैंड फैंबली अब और अगुशा दिया है जो कि यह फिगार लैंड एड़ एड़ इसका सियाज़ा मतलब है बहुत ही श्ट्रॉंग और बहुत ही इंफ्लुएंशियल लोग उस फैंपली में बिलॉंग करते हैं पिर चाहें मंकी डी फैंपली को देख लो अभी तो रिसेंटली जोरो की फैंदी को रिवीयल करती हैं जिस से में बजला कि जोरो का कनेक्शन शी मोट्सुकी से है तो अगर आपने वह अली वीडियो नहीं देखिए तो आप वह भी जाके देख सकते हो पर यहांपर बात आ जाती कि आखिने फिगार लैंड फैं़ी एक्चुलि में एक noble bloodland को belong करती है यानि कि celestial dragon वाले ही bloodland को belong करती है जावर figarland garlic actually में God Valley का ruler हुआ करता था before the destruction of the Thailand पैसे तो इस family के बारे में हमें फिल्म रेड में ही hint मिल गया था पर जब तक उड़ा सेंसे अपनी original manga में चीज़े confirm ना कर दें तब तक उन पर विश्वास करना थोड़ा सा माईले मुश्किल हो जाता है क्योंकि non-canon movies पर जादे ध्यान नहीं जाता विल्म रेड में हमने five elders के मूँ से पहली बार figureland family के बारे में सुनने को मिला था जहांब उन्होंने बोला था कि maybe shanks same figureland family से बिलॉंग करता है और च्योंकि उसने उटा को adopt किया है तो उटा भी उसी family से हो सकती है पर यहां से कुछ ऐसे चीज़ों के जवाब मिलते हैं जो क कि बहुत ही contradicting है सबसे पहले बार world government को नहीं confirm है कि shanks family को बिलॉंग करता है मतलब उसके celestial dragon होने के chances बहुत ही जादे जीरों है फिलाल के लिए उसके बाद अगर उनके हिसाब से उटा figureland family को बिलॉंग करती भी है तो वह उसको execute करने का order नहीं दे सकते क्योंकि अगर हम यह लेके चले कि shanks को वो लोग celestial dragon मान के उसकी बात सुनते हैं तो सिर्फ इस हिंट पे कि उटा figureland family को यानि कि वर्ल नोबल फैमिली को बिलॉंग कर सकती है उसको मारने का order नहीं दिया जाता यहाद से मुझे एक चीज़तों समझ में आ रहे है कि shanks figureland family को बिलॉंग नहीं करता current prediction के हिसाब से अभी यह दोनों members confirm नहीं किये गये थे मूवी में कि यह दोनों फिगालेंड से बिलॉंग करते हैं या नहीं पर फाइली चैप्ट नमर टेनिटी सिक्स में ओड़ासेंसे ने एक confirm member दिया है में फिगालेंड फैमिली से इसका नाम है figureland garling और यह बंदा आते ह इंटरनेट हिला दिया इस बंदे को सभी के सभी शैंक्स का बाप समझ रहे हैं पर क्यों बड़ासेंसे ने यह चीज़ कंफर्म नहीं करी है और सभी कि सभी लोग पागल हो रखे कि बाइश का बाप आ गया यही था गौड़ वैली का राजा और शैंक्स भी गौड़ वैल और रॉक्स को शैंक्स का बाप मान सकता हूं बट फिगालेंड गालिंग यह ओड़ासेंसे का स्टाइल नहीं है क्योंकि यह बहुत लगता है ना सुनने में फिगालेंड गालिंग जो कि एक श्ट्रॉंग बंदा था जो कि गौड़ वैली का रूलर था जिसने रोजरो गा लाइन है वो रोरो नोवा फैमिली से लेकिन अप रोड़ एक्चुल पॉइंट्स पर जाते हैं कि आखिर क्यों यह बंदा शैंक्स का बाप नहीं हो सकता इस बंदे की मेंटलिटी और जस्टिस का तरीका यह बंदा बाई शैंक्स का बाप होता तो शैंक्स सबसे पहले इस ज़रूरी नहीं है बर शैंक्स की रेपूटेशन जो है वो देख कि कहीं से भी यह नहीं लगता कि इस बंदे का बाप ऐसा होगा तो लोग इसको सपोर्ट करते इसका मतलब शैंक्स के पैरेंट्स या तो मर गये हैं या फिर उन्हें सच में अभी तक इंट्रोड्यूस नह जो कि थोड़ा ओवियस लगता भी है क्योंकि यह बंदा संदूक में मिला था तो ऐसा होने की पॉसिबिलिटी जादे है कि यह एक्चुली मैं रॉक्स डी जी बैक के शिप पे हो क्योंकि रॉक्स डी जी बैक को डिफीट करने के बाद एक ट्रेजर बॉक्स मिलना बहुत पास उसको रख लिया गाप को वो ट्रेजर बॉक्स मिला हो और गाप नहीं सोचा हो कि वर्ल्ल गवर्मेंट तो इसको सूली पे चड़ा देंगे या फिर इसको स्लेव बना के बेज देंगे इससे वणिया यह रॉजर को ही सौप देता है या एक दूद पीता बच्चा या होया ऐसा इंसान जो कि अभी तक पैदा भी नहीं हुआ उसको कभी भी अपने बाप के क्राइम्स की वज़े से सजा नहीं मिलनी चाहिए यह हमने पहले भी सुन रखा है वन पीस में यह सेम सीन रोजर के साथ था तो ऐसा होने की पॉसिबिलिटी हो सकती है कि पहले भी यह हो चुकी है औरॉजर के साथ और क्योंकि उस समय भी गाप उसके साथ तो इसलिए प्रजेंट टाइम में भी गाप उसकी बात सुनने को रेडी हो गया था तो इसलिए जब रोजर ये बात दुबारा बोलता है यही सेम लाइन शायद जो पहले गाप ने रोजर को बोली आप देखो यह बंदा इस्ट्रॉंग तो बहुत है यह पता आराम से लग रहा है क्योंकि यह बंदा गॉड वैली की इंसिडेंट में इंवल था गॉड वैली के बारे में क्लियरली बोला गया एक ऐसा इंसिडेंट चाहां पर सेलस्टियल ड्राइगेंस गाप और रॉजर मि की रॉख्षडी जीबै की क्रूसे फाइट कर रहे थे तोटल अभी आज के टाइम में दो नॉन अन कंफर्म और एक कंफर्मममेंबर में बताया गया था कि फिए फैमिली से हो सकती है और वहीं से सब पूरिये लगता कि शेयांस to connection है उटा से और फिए फैमिली से में भी आने वाले कुछ चैप्टर में हमें और भी डीटिल्स गॉडवैली पर देखने को मिलेंगी क्योंकि ये बंदा जो कि फिगालेंड गालिंग है जिसे गॉडवैली का चैंपियन बुला रहे हैं फैंस क्योंकि मरी जोईज पर बहुत बड़ी बुकमरी आने सब्सक्राइब कर सकता है अगर ऐसा कुछ होने लगा तो मरी जोईज में बहुत उल्टा उल्टा मामला होने लएगा और मैटर आउट ऑफ कंट्रोल जा सकता है जो कि कभी नहीं चाहेगी तो इसलिए रेवलुशनी आर्मी ने जो कुछ भी किया है आने वाले टाइम में मे वैली के बारे में और भी काफी दारी चीज़े पता चलेंगे कि अगर वैली कैसे डिश्ट्रॉय हुआ था उस टाइम में और क्या वो फाइट के जस्ट बाट डिश्ट्रॉय हो गया था या विर उसकुछ टैम बाद डिश्ट्रॉय किया गया था क्योंकि एकॉर्डिंग पूरा का पूरा गॉर्ड वैली इंसिडेंट एंड ये फिगालेंड फैमिली बहुत जादे इंपोर्टेंट है आगे आने वाले चैप्टर्स में और यह जाना भी बहुत जादे जरूरे कि आखिर क्यों वर्ल्ल गवर्मेंट शैंक्स की बाद मान रही है वेल इतने सारे स सामली के बारे में यह भी मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूरू बताना जिसका कॉमेंट मुझे अच्छा लएगा मैं उसको पक्का पिन कर दूंगा अगर आप लोगों ने जोरू वाली वीडियो नहीं देखिए तो वह जाके देख सकते हो और अगर आपको लाइव पर रिव्यू को चेक आउट कर सकते हो आप पर मैंने बहुत अच्छे पॉइंट्स को डिसकस किया है खेर मैं आप लोगों को सुम्हें को लिए वीडियो में सुन्टिक तर नेक्श वीडियो ले ओन